IGNOU से रिलेटेड जितने भी एडमिशन इन्फॉर्मेशन अपडेट्स होते हैं, आप हमारे प्लेलिस्ट को एक्सेस करो IGNOU MA English MEG, जहाँ पे आपको एडमिशन साइकिल से रिलेटेड कंप्लीट प्रोसीजर की कंप्लीट डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी। इवन अगर आपने एडमिशन ले लिया और आपको सॉल्ड असाइनमेंट या फिर लेक्चर सीरीज या फिर नोट्स वगैरह के रिगार्डिंग भी आपको जानकारी चाहिए तो आप सेम प्लेलिस्ट को एक्सेस कीजिए। वहाँ पे डेडिकेटेड वीडियो है परचेज सॉल्ड असाइनमेंट करके, जहाँ पे आपको डेडिकेटेड सारी चीज़ें आपको रिसोर्स मटेरियल के रिगार्डिंग बताई जाएंगी। मैं प्लेलिस्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, साथ ही मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगी। इसके अलावा मैं अभी तक मान के चल रही हूँ कि MEG में 19 सब्जेक्ट्स होते हैं, इस बात की जानकारी आप सभी को होगी, जिसमें से फर्स्ट ईयर में कंपलसरली आपको MEG 5 पढ़ना ही पढ़ना है और सेकेंड ईयर में MEG 04 और MEG 15 में से आपको ऑप्शन दिया जाता है। इसके अलावा तीन अदर कोर्सेज यानी कोई एक मॉड्यूल भी आपको चूज़ करना होता है। आज इसी इसी पॉइंट में हम लोग चर्चा करेंगे MEG 03 यानी British Novel के रिगार्डिंग। देखो British Novel क्या है ना कि इसमें टोटल ब्लॉक 9 है, यानी 9 ब्लॉक्स यहाँ पे प्रेजेंट है, जिसमें से जो 9 ब्लॉक है ना इसमें फेमस फेमस राइटर्स के ना बहुत अच्छे अच्छे स्टोरीज, बहुत ही अच्छे अच्छे नॉवेल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। यहाँ पे आप देखोगे ना तो one of the best novels आपको प्रेजेंट यहाँ पे दिखेंगे, चाहे वो जेन ऑस्टन हो या फिर हेनरी फील्डिंग हो, टॉम जोन्स हो। हो सकता है ना इसमें से बहुत से नॉवेल्स आपने अपने ग्रेड्स के टाइम पे भी पढ़े होंगे, जब आप इंग्लिश ऑनर्स की पढ़ाई कर रहे होगे तो हो सकता है टॉम जोन्स या फिर प्राइड एंड प्रेजुडिस आपने पढ़ा ही पढ़ा होगा। और प्राइड एंड प्रेजुडिस तो एक ऐसा वर्क है ना जो कि मुझे लगता है कि इलेवन ट्वेल्थ के भी स्टूडेंट से अगर आप बात करोगे तो उससे भी आइडिया होगा कि प्राइड एंड प्रेजुडिस की क्या स्टोरी थी, जेन ऑस्टन ने कितनी खूबसूरती के साथ एलिजाबेथ और साथ ही में डार्सी की स्टोरी उन्होंने बता रखी है, या फिर एमिली ब्रॉन्टे हो या फिर चार्ल्स डिकेंस हो। Charles Dickens is one of the famous novelist जिन्हें हम अभी तक जानते हैं। जॉर्ज इलियट हो या फिर यहाँ पे जोसेफ कॉनराड हो या फिर जेम्स जॉयसी हो या फिर ई एम फॉर्स्टर हो, म्यूरल स्पार्क हो। अब अगर हम इसमें से चर्चा करें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक से जिससे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे ही हो मिलेंगे। देखो मेरे ना बता बताए आप समझ जाओ, ब्लॉक 1 और ब्लॉक 2 आप कहीं से भी नहीं छोड़ सकते हो। हेनरी फील्डिंग और जेन ऑस्टन के रिगार्डिंग आप पढ़ के जाओगे, उनकी बायोग्राफी पढ़ के जाओगे। जो टॉम जोन्स में फेमस प्रोटैगनिस्ट है, प्राइड एंड प्रेजुडिस में जो प्रोटैगनिस्ट है, चाहे वो डार्सी हो, एलिजाबेथ हो, इवन थोड़ा सा साइड कैरेक्टर के रिगार्डिंग भी आप पढ़ के ही जाओगे, क्योंकि यहाँ से कैरेक्टर एनालिसिस या फिर क्रिटिकल एनालिसिस, कैरेक्टर स्केच कुछ भी आ सकता है और ये टोटल आपके 20 मार्क्स कैरी करते ही करते हैं। देखो अब ब्लॉक 3 की अगर मैं बात करूँ ना एमिली ब्रॉन्टे की, तो अगर मैं पिछले 2-3 साल का पेपर उठाऊँ तो यहाँ से ना एक क्वेश्चन रहा ही रहा है।
लेकिन इट्स नॉट रेगुलर. अगर जून वाले पेपर में इन्होंने दे रखा है तो दिसंबर वाले पेपर में नहीं दिया, अगर दिसंबर में पेपर क्वेश्चन पेपर में इन्होंने दिया है तो जून वाले पेपर में नहीं दिया है। तो ब्लॉक थ्री को आप चाहो तो चॉइस बेस्ड रख सकते हो जब आप लास्ट मिनट प्रिपरेशन कर रहे हो। यहीं ब्लॉक फोर और ब्लॉक फाइव को भी आप कंपलसरली पढ़ोगे ही पढ़ोगे। चार्ल्स डिकेंस से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ग्रेट एक्सपेक्टेशंस यहाँ से क्वेश्चन रहता ही रहता है, मिडल मार्च से भी क्वेश्चन रहता है। अब देखो अगर मैं नेक्स्ट ब्लॉक्स की बात करूँ, ब्लॉक सिक्स टू ब्लॉक नाइन, तो यहाँ पे एक बात समझो, Joseph Conrad Heart of Darkness, इसको आप चॉइस बेस्ड रख सकते हो। जेम्स जॉयस, इसको आपको चॉइस बेस्ड नहीं रखना है। ब्लॉक एट और ब्लॉक नाइन में से भी आप चाहो तो ऑप्शन रख सकते हो। देखो ये जो मैं इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता रही हूँ ना, ये मैं कब के लिए बता रही हूँ, जब आपके पास ट्वेंटी डेज़ का टाइम है, जब आपके पास फिफ्टीन डेज़ का टाइम है और आपको लग रहा है कि लास्ट मिनट प्रिपरेशन करनी है, तो कौन कौन से वर्क हम लोग करके जाए। तो टॉम जोन्स आप करके ही जाओगे, प्राइड एंड प्रेजुडिस आप करके ही जाओगे, ग्रेट एक्सपेक्टेशन आप नहीं छोड़ सकते हो, मिडल मार्च आप नहीं छोड़ सकते हो, इसके अलावा हार्ट ऑफ डार्कनेस आप नहीं छोड़ सकते हो स्टूडेंट्स, ई एम फॉस्टर आप नहीं छोड़ सकते हो, म्यूरल स्पार्क आप नहीं छोड़ सकते हो। ब्लॉक सेवन और इसके बाद ब्लॉक थ्री, इसमें से आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप अगर आपके पास समय अधिक है तो आप एक एक बारी इन स्टोरीज़ को भी देख लोगे। इसके अलावा Delhi Bytes पे solved assignment, lecture series, notes वगैरह सारी चीज़ें अवेलेबल है। इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको Delhi Bytes का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, जहाँ पे इग्नू वाले सेक्शन में जाके आपको सारे रिसोर्स मटेरियल्स वहीं पे मिल जाएंगे, चाहे वो सॉल्व्ड असाइनमेंट हो, लेक्चर सीरीज़ हो या फिर नोट्स वगैरह हो। या फिर अगर आपको सॉल्व्ड असाइनमेंट्स की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे MEG 500 का कोड लिख के भेजो and after payment of rupees five hundred twenty four to forty eight hours में आपको पीडीएफ शेयर की जाएगी। इसके अलावा फॉर रेगुलर IGNOU अपडेट्स या फिर MA English के अपडेट्स के लिए रेगुलर एंड क्विक अपडेट्स आप Delhi Bytes के व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करो, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। कंपलसरली आप ज्वाइन करो क्योंकि यहाँ से आपको रेगुलर और क्विक अपडेट्स मिलेगी, सिर्फ इग्नू से ही रिलेटेड नहीं, MA English से भी रिलेटेड आपको मिलेगी। कमेंट में भी मैंने लिंक को, अ, पिन कर दिया है, आप जल्दी से ज्वाइन कर लो। This will be all for this session. हमारे सारे सोशल मीडिया के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। Do subscribe Delhi Bytes. Thank you so much.